जी हाँ, सभी को नमस्कार। नासुला नॉलेज यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, HSSC द्वारा पिछले छः सालों में पूछे गए क्वेश्चन की Series का आज का हमारा अगला वीडियो। ओके, तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 899, संहति और ऊर्जा के बीच किसने संबंध स्थापित किया था? तो दोस्तों, संहति और ऊर्जा के बीच आइंस्टाइन ने संबंध स्थापित किया था। नेक्स्ट, किसे मिसाइल मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है? तो दोस्तों, मिसाइल मैन ऑफ इंडिया के नाम से डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी को जाना जाता है। ये हमारे पूर्व राष्ट्रपति भी रह चुके हैं, मिसाइल मैन जी। नेक्स्ट, भारतीय परमाणु ऊर्जा आयोग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? भारतीय परमाणु ऊर्जा आयोग का प्रथम अध्यक्ष डॉक्टर एच जे भाभा। कौन थे? डॉक्टर एच जे भाभा थे। नेक्स्ट, राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहाँ पर है? तो राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला पुणे में है। और पुणे कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। नेक्स्ट, किसकी रोग की रोकथाम के लिए बीसीजी का टीका लगाया जाता है? तो दोस्तों, टीबी रोग कहें या तपेदिक रोग कहें या क्षय रोग कहें, इनकी रोकथाम के लिए बीसीजी का टीका लगाया जाता है। नेक्स्ट, पनडुब्बी के अंदर से समुद्र की सतह पर देखने के लिए किस यंत्र का प्रयोग करते हैं? तो दोस्तों, इसका नाम होता है पेरिस्कोप। पेरिस्कोप का इस्तेमाल किया जाता है पनडुब्बी के अंदर से बाहर देखने के लिए, समुद्र के सी लेवल पर देखने के लिए। नेक्स्ट, राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया गया? राष्ट्रीय गणित दिवस 22 दिसंबर को मनाया जाता है दोस्तों। और क्यों मनाया जाता है? ये गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुज जी के जन्म पर मनाया जाता है। नेक्स्ट, किस मुगल सम्राट ने पहली बार अंग्रेजों को व्यापार करने की छूट दी थी? तो ये थे जहांगीर। जहांगीर ने पहली बार व्यापार करने की छूट दी थी दोस्तों। नेक्स्ट, पृथ्वी अपनी धुरी पर एक चक्कर कितने समय में पूरा करती है? तो पृथ्वी अपनी धुरी पर एक चक्कर तेईस घंटे छप्पन मिनट चार सेकंड में पूरा करती है। देखो दोस्तों, जब पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है उसे रोटेशन कहते हैं, यानी कि पृथ्वी का अपने आप घूमना। और जब पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ घूमती है तो उसे रिवॉल्यूशन कहते हैं। ओके, परिक्रमा। नेक्स्ट, वित्त आयोग अपनी सिफारिशें किसे सौंपता है? तो वित्त आयोग जो है वो अपनी सिफारिशें राष्ट्रपति जी को सौंपता है। और वर्तमान में हमारे राष्ट्रपति जी कौन है? Ramnath Kovind ji. Next, Reserve Bank of India कब अस्तित्व में आया था? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कब राज्य का स्वामित्व का संस्थान बना? तो ये बना उन्नीस उनचास में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 910, भारतीय संविधान को गठित करने के लिए निर्मात्री संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? ये थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। निर्मात्री संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। दोस्तों 1946 में संविधान सभा का गठन किया गया था। तो जो संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी वो 9 दिसंबर 1946 को हुई थी, जिसके अस्थायी जो अध्यक्ष थे वो थे सच्चिदानंद सिन्हा जी। इसके बाद 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की दूसरी बैठक हुई, उसमें स्थायी अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को बनाया गया था। नेक्स्ट, सुंदर पिचाई का नाम किस कंपनी से संबंधित है? तो दोस्तों यह है गूगल से। किसे? गूगल से। नेक्स्ट, पंत सम्राट किसकी प्रजाति है? यह आलू की दोस्तों, आलू की ही एक प्रजाति होती है पंत सम्राट। नेक्स्ट, नीति आयोग किस स्थान पर कार्यरत है? दोस्तों नीति आयोग योजना आयोग के स्थान पर कार्यरत है। पहले योजना आयोग होता था, अभी 2015 से क्या हो गया है? नीति आयोग। नरेंद्र मोदी जी ने इसका नाम बदल दिया है। नेक्स्ट, मानव शरीर में रक्त की कमी से क्या हो जाता है? मानव शरीर में रक्त की कमी से इस्कीमिया रोग हो जाता है। कौन सा? इस्कीमिया। नेक्स्ट, च वर्ग का उच्चारण मुंह के किस स्थान से होता है? तो दोस्तों च, छ, ज, झ ये जो आता है ना तालु से होता है। एक बार आप बोल के देख लीजिए, च, छ, ज, झ, तो ये कौन से होता है? तालु। नेक्स्ट, भौतिक का विलोम क्या होगा? दोस्तों भौतिक का विलोम होगा आध्यात्मिक जीवन। ठीक है, एक होता है ये इंसान भौतिक जीवन जी रहा है, तो इसका क्या हो जाएगा? आध्यात्मिक। ये इंसान आध्यात्मिक जीवन जी रहा है, सुना होगा ना। नेक्स्ट, दोष हर्ता में कौन सा प्रत्यय है? तो दोस्तों दोष हर्ता में जो हर्ता प्रत्यय है, ठीक है, यहाँ पे ता नहीं हर्ता। ओके, नेक्स्ट, जो थोड़ा जानता हो उसे क्या कहते हैं? उसे अल्पज्ञ कहा जाता है। क्या? अल्पज्ञ कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर हमारा शुरू होता है 2016 का पटवारी का मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर। ओके, क्वेश्चन नंबर 919, हरियाणा संवाद पत्रिका का संबंध किस विभाग से है? तो हरियाणा संवाद पत्रिका का संबंध सूचना एवं लोक संपर्क विभाग हरियाणा से है। ठीक है, किसे है? सूचना एवं लोक संपर्क विभाग। नेक्स्ट, मराठों और अहमद शाह अब्दाली के बीच हरियाणा में कौन सा युद्ध हुआ था? तो दोस्तों ये हुआ था पानीपत का तीसरा युद्ध। कब हुआ था? चौदह जनवरी उन्नीस सौ, सॉरी, चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ को। चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ को। और आप सभी को पता होगा कि सत्रह सौ छप्पन सत्तावन में हरियाणा के ऊपर अंग्रेजों का आधिपत्य हो चुका था। ठीक है, किसका? हरियाणा पर मराठों का आधिपत्य हो चुका था। और अहमद शाह अब्दाली ने जब पानीपत के तीसरे युद्ध में मराठों को हराया था तो उस समय मराठों का आधिपत्य निकल गया, लेकिन दोबारा से मराठों का जो आधिपत्य है हरियाणा के ऊपर सत्रह सौ नवासी में स्थापित हुआ था। और किसकी अध्यक्षता में, यानी कि कौन लीडिंग कर रहा था? महादजी सिंधिया। सन कौन सा था? सत्रह सौ नवासी। देखो बोलने में छोटी मोटी मिस्टेक हो जाती है, उसको एडजस्ट कर देना है, ठीक है। ओके, थैंक यू. नेक्स्ट है, कानौड़ का किला कहाँ पर है? दोस्तों कानौड़ का किला महेंद्रगढ़ में है। कहाँ पर है? महेंद्रगढ़ में। और हरियाणा का महेंद्रगढ़ एकमात्र ऐसा जिला है जिसका मुख्यालय जिले में ना होकर अन्य किसी शहर में है, यानी कि नारनौल में है। नेक्स्ट, बीजिंग ओलंपिक 2008 में किस खिलाड़ी ने मुक्केबाजी में कांस्य पदक जीता था? यह विजेंद्र सिंह। नेक्स्ट, और बीजिंग ओलंपिक कहाँ हुए थे? चाइना में। नेक्स्ट, कोस मीनारों का निर्माण किसने करवाया था? तो कोस मीनारों का निर्माण शेरशाह सूरी ने करवाया था। नेक्स्ट, किस जिले को हरियाणा का हृदय कहा जाता है? दोस्तों जींद को हरियाणा का हृदय कहा जाता है। जींद जिला एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को उन सात जिलों के अंदर से ही एक था जो स्टार्टिंग में बने थे। एक क्वेश्चन अगर आपसे पूछ लिया जाए, हरियाणा के जो स्टार्टिंग में सात जिले से इनमें से पहला गठित जिला कौन सा है? तो हमारा आंसर क्या होगा? जींद होगा दोस्तों। नेक्स्ट, भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य किस जिले में है? भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य झज्जर में है दोस्तों। नेक्स्ट, हरियाणा के फरीदाबाद जिले में बहने वाली प्रमुख नदी कौन सी है? तो भाई फरीदाबाद जिले में बहने वाली प्रमुख नदी है यमुना। नेक्स्ट, हरियाणा का पहला आकाशवाणी केंद्र कहाँ स्थापित हुआ था? दोस्तों ये हुआ था रोहतक में। नेक्स्ट, गुरुद्वारा नीम साहिब किस जिले में है? गुरुद्वारा नीम साहिब किस जिले में है? कैथल में। दोस्तों यहाँ पर आज का जो वीडियो हम समाप्त करना चाहेंगे। मेरे लैपटॉप में कुछ प्रॉब्लम हुई है, इस वजह से शायद एक दो वीडियो और मैं बना सकता हूँ, वो ठीक हो जाएगा तुरंत, फिर रेगुलर इस चीज़ को हम कर देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चनों की सीरीज भी लेके आएंगे। ओके, थैंक यू. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आपका दिन शुभ रहे।